हे गाइस आइम शीनम वेलकम बैक टू मैं चैनल आई होप यौल आ डूइंग गुड तो गर्मियों की शुरुआत हो चुकी है इन गर्मियों में सबका यह मन होता है कि कुछ ठंडा और रिफ्रेशिंग पीने को मिल जाए तो ऐसा ही डिंक मैं आज आपके लिए लेकर आई वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और बेल आइकन दबाना भी बिल्कुल मत भूलिए ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुन सके तो यहां पर शर्बत बनाने के लिए मैंने सबसे पहले एक कप पुदीने के पत्ते लिए हैं इनको अच्छे से धो लिया है ताकि मिट्टी विगरा सब निकल जाए एक ब्लेंडर जार में डालेंगे और इसमें डालेंगे एक चुथाई कप पानी और इसको पीज कर इसका महीन पेस्ट बना लेंगे तो यहां पर हमारे पास बहुत ही अच्छा पुदीनी के पत्तों का पेस्ट बनके रेडी हो चुका है अगर आपको बहुत ही फाइन पेस्ट चाहिए तो आप इसे चान भी सकते हैं एक आदा पत्ता इसमें अगर रह भी जाता है शर्बद बनाते हैं मूँ में आता है तो बहुत अच्छा टेस्ट देता है एज इस भी आप इसे यूज कर सकती है तो एक पैन लिया है इसमें डालेंगे एक कप चीनी का जितनी चीनी ली है उतना ही हम इसमें डालेंगे पानी जानी की एक कप पानी डालेंगे धीमी आंच पे इसे पकने के लिए रख देंगे साथ ताकि चीनी तले पे ना चिपके जब आदी चीनी पिगल जाएकी फिर इसमें डालेंगे हम जो हमने पदीनी के पत्तों का पेस्ट बनाया था तो यह पदीनी के पत्तों का पेस्ट यहां पर मैंने डाल दिया है फिर हम इसको 2-3 मिनट और पकाएंगे धीमियाज पे ही लगात चलाते हुए तो 2-3 मिनट इसे पकाते हुए हो चुके हैं अब हम इसमें डालेंगे बुने हुए जीरे का पाउडर आदा चमच आदा ही चमच डालेंगे काले नमक का और एक चमच डालेंगे सफेद नमक इन तीनों चीजों को अल्रड़ी मैंने मिक्स करके रखा हुआ था तो मैंने जहां पर दो चमच भरके इन तीनों चीजों के डाल दिये हैं फिर हम इस मिक्सर को तब तक पकाएंगे जब तक यह गाड़ा नहीं हो जाता जैसे की शेहद होता है वैसे ही कंसिस्टेंसी का यह गाड़ा हो जाएगा एक स्पून में थोड़ा सा मिक्सर लेके हम कर लेते हैं थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं फिर हम इसे टच करेंगे तो यह यहां पर यह चिपचिपा सा लग रहा है एक तार नहीं बन रही है तो यह परफेक्ट कंसिस्टेंसी है तो हमें ऐसा ही मिक्सर चाहिए तो अभी हम फ्लेम को कर देंगे बंद और इसे निम्बू का रस डाला यहां पर याद रखिए कि फ्लेम को बंद करके ही दोनों चीजे मिक्स करनी है नहीं तो यह कड़वा हो जाएगा निम्बू और पुदीनी का शर्बत बनके रेडी हो गया है इसको बॉटल में फिल करके हम फ्रिज में रख सकते हैं और पूरी गर्म में डालेंगे हम इसमें ठंडा ठंडा पानी इसे मिक्स कर लेंगे और हमारा बहुत ही मज़ेदार जटपट से शर्बत बनके रेडी हो गया है उपर से हम इसे गार्निश करेंगे पुदेनी के पत्तियों से जब भी आपके घर में गैस टाए तो जटपट से यह शर्बत त तब तक के लिए बाबाई